जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Indian defence service में। दोस्तों, आज एक बार फिर से हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आ गए हैं। इस वीडियो में हम आपको कुछ सवालों के जवाब देने वाले हैं जो कि हमसे ज़्यादातर गर्ल्स ने कमेंट बॉक्स में और इंस्टाग्राम पर पूछे हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Women Military Police की जो भर्ती है उसके एडमिट कार्ड कब आएंगे और उनका फिजिकल कब होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, उसके बाद आपके फिजिकल और एग्ज़ाम की डेट क्या होगी और पूरा सिलेक्शन प्रोसेस होने के बाद आपको ट्रेनिंग पर कब भेजा जाएगा। इन सभी टॉपिक को आज मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा, जिससे आपके इस भर्ती से रिलेटेड सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले इसके एडमिट कार्ड के बारे में बात कर लेते हैं कि इस भर्ती के एडमिट कार्ड कब से आने शुरू होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इस भर्ती के फॉर्म भरने की लास्ट डेट 22 जुलाई है और इसके एडमिट कार्ड फॉर्म भरने की लास्ट डेट के 15 से 20 दिन के अंदर आने स्टार्ट हो जाते हैं। तो इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो आपकी ईमेल आईडी पर 5 या 6 अगस्त से आने स्टार्ट हो जाएंगे। इसलिए आप अपनी ईमेल आईडी को अपने फ़ोन में लॉगिन करके रखिए, जिससे एडमिट कार्ड आते ही आपको पता लग जाए। दोस्तों, इसके बाद फिजिकल की बात करें तो इस भर्ती में आपके फिजिकल 16 अगस्त से स्टार्ट हो जाएंगे, यानी कि 16 अगस्त के बाद आपको किसी भी दिन की डेट दे दी जाएगी आपके फिजिकल के लिए। और इस भर्ती में सभी के फिजिकल जल्द ही करा लिए जाएंगे, फिजिकल में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन आपके फिजिकल के समय ही कर लिया जाएगा। जब आप फिजिकल देने के लिए जाओगे तो वहाँ पर आपको अपने सभी डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने होंगे, वहीं पर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। जब आप फिजिकल पास कर लेंगे तो उसके लगभग 10 से 20 दिन बाद आपका मेडिकल किया जाएगा। आपके मेडिकल की डेट आपको फिजिकल के टाइम ही दे दी जाएगी और आपको बता दिया जाएगा कि आपका मेडिकल कहाँ पर होगा। आपके मेडिकल में आपकी पूरी बॉडी का चेकअप किया जाएगा। अगर आप बिल्कुल फिट होंगे तो वहाँ पर आपको पास कर दिया जाएगा और आपको एग्ज़ाम की डेट दे दी जाएगी। आपका एग्ज़ाम मेडिकल चेकअप होने के लगभग 30 से 40 दिन बाद कराया जाएगा। आपके एग्ज़ाम में 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि 100 नंबर के होंगे। अगर आप एग्ज़ाम को पास कर लेते हैं तो कुछ दिन बाद आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है। उस लिस्ट में जिस भी कैंडिडेट का नाम होता है उसका फाइनल सिलेक्शन हो जाता है और फिर 15 से 20 दिन बाद उसे कॉल लेटर भेजा जाता है, जिसके 10 से 15 दिन बाद कैंडिडेट को ट्रेनिंग पर भेज दिया जाता है। दोस्तों, पूरी भर्ती प्रक्रिया को कंप्लीट होने में लगभग 6 महीने लग जाते हैं। तो ये समझ लीजिए कि इस साल यानी 2021 के लास्ट तक आपको ट्रेनिंग के लिए भेज दिया जाएगा, जिसके बाद आपकी ट्रेनिंग कराई जाएगी और फिर आपको भारतीय सेना में शामिल होने का और अपनी मातृभूमि की रक्षा करने का सुनहरा मौका मिलेगा। इसलिए मैं सभी गर्ल्स से कहना चाहता हूं कि आप अपनी तैयारियों को दोगुना कर दीजिए, क्योंकि अब वर्दी दूर नहीं है। अब आपकी वर्दी आपका इंतज़ार कर रही है। बस आपको कड़ी मेहनत करके अपनी तैयारियों में लगे रहना है और सिलेक्शन लेना है। और आपको अपनी तैयारी में किसी भी हेल्प की ज़रूरत हो तो आप हमें ज़रूर बताइए, हम आपकी हंड्रेड परसेंट हेल्प करेंगे। और आपका कोई भी डाउट हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे और आपके डाउट्स को क्लियर जरूर करेंगे। लेकिन दोस्तों, उसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, जिससे आपको सभी अपडेट्स जल्द से जल्द मिलती रहें और आपको इस भर्ती से जुड़ी सभी जानकारी सही समय पर मिलती रहे। दोस्तों, मुझे लगता है कि आपने लाइक तो पहले ही कर दिया होगा, लेकिन अगर नहीं किया है तो इस वीडियो को फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और अपने सभी फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।